Ultimately, as it has happened across the world,
जैसा कि विश्व के कई शहरों के साथ हुआ, पश्चिमी सिद्धांतों का पालन करने की वजह से हमारे साथ भी वही हुआ। यह सिद्धांत है fill, dump and forget, यानी कचरे से ज़मीन को पाट दो और उसे भूल जाओ। और कचरा पैदा कर उसे भूल जाने की इसी प्रवृत्ति की वजह से Landfill का यह रूप हमारे सामने है।
landfill sites which are higher than mountains.
इस Landfill को बंधवारी के नाम से जानते हैं। यहाँ कभी एक गांव हुआ करता था, लेकिन आज कचरे का पहाड़ है। Delhi और हरियाणा बॉर्डर के पास गुरुग्राम फरीदाबाद रोड पर आते जाते कचरे के इस पहाड़ को नजरअंदाज करना नामुमकिन है। अरावली में स्थित इस Landfill में गुरुग्राम और फरीदाबाद से प्रतिदिन 2000 टन कचरा डाला जाता है।
First, if we talk about the solid waste management rules,
अगर हम केवल ठोस कचरा प्रबंध के नियमों की बात करें तो यह कचरा उत्पन्न करने वाले की जिम्मेदारी है कि वह सभी कचरे को आपस में न मिलाए। अब अगर आप बंधवारी Landfill पर जाएंगे या जिस वक्त हमने केस दायर किया था तब वहाँ सब कुछ मिला हुआ था। यहाँ तक कि बायोमेडिकल waste भी दूसरे कचरे के साथ मिला हुआ था। यह एक तरह से विफलताओं का पहाड़ है। नियमों को पूरी तरह से ताक पर रखा गया है।
hint is complete non-compliance.
यहाँ इतना कचरा इकट्ठा हो गया है कि इसकी ऊंचाई 40 मीटर से अधिक हो गई है और ऐसा कोई संकेत भी नहीं है कि आने वाले समय में स्थिति सुधरेगी।
See, it is out of sight, out of mind. सबका घर से कूड़ा निकल गया, it is not my problem, it's not my headache.
उन्होंने कचरा फेंकने के लिए ऐसी जगह चुनी है जो उनकी नज़रों से दूर है, जंगल के बीच, लोगों से दूर। और ये खनन के बाद बने गड्ढे से शुरू हुई ताकि 250 फीट गहरे गड्ढे को भरने में समय लगे, लेकिन शुरुआती 1-2 साल में ही ये गड्ढा भर गया होगा। जब ये पहाड़ का रूप लेने लगा तब लोगों की इस पर नज़र गई। 2015 में किसी ने इस पर ध्यान दिया और national green tribunal का दरवाज़ा खटखटाया और मुझे लगता है कि इसके बाद ही कचरे का पहाड़ बढ़ने लगा। अब ये पहाड़ इतना बड़ा हो गया है कि इसे कोई नज़रअंदाज नहीं कर सकता। घाटा से भी इसे देखा जा सकता है जो कि यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। मानसून के दिनों में जब हवा चलती है तो यकीन मानिए यहाँ तक इसकी बदबू आती है। जब हमारा फ्री टाइम होता है, मेरे बेटे की छुट्टी होती है, तो हम अरावली के जंगलों में जाते हैं और गुरुग्राम फरीदाबाद सड़क पे ये पहली चीज़ है जिस पर ध्यान जाता है।
इसी दौरान मैंने इसके बारे में पढ़ना शुरू किया और पूरे मामले को समझने की कोशिश की। मैंने पाया कि कचरा प्रबंधन की खामी से शहरों का बुरा हाल है। हमने प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board और एनजीटी तक इसके बारे में लिखा। आखिरकार यहाँ कुछ जांच पड़ताल के बाद 14 स्थानों में भूजल के सैंपल लिए गए और पता चला कि हमारा भूजल प्रदूषित है। Delhi और Delhi एनसीआर की तुलना में ये Landfill अलग है। ये अरावली का जंगल इलाका है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पूरा संरक्षण प्राप्त है, इसलिए ये दूसरे Landfill से थोड़ा अलग है। Landfill ऊंची जगह पर स्थित है और गांव उसके नीचे के इलाकों में बसे हुए हैं। मेरे पास काफ़ी रिपोर्ट्स है जिसमें कहा गया है कि यहाँ से जहरीला रसायन रिस रहा है। इसकी मात्रा लाखों लीटर में होगी। यहाँ से बहकर पानी गांव तक पहुँच रहा है। वहाँ के पानी के स्रोत इस गंदे पानी से प्रदूषित हो रहे हैं। ग्रामीणों के मवेशी पानी को पीकर बीमार हो रहे हैं।
Their animals and the cattle, they all drink that water.
हमारे गांव में आज से 15 साल पहले कोई मच्छर नहीं है, कोई मक्खी नहीं है, कुछ नहीं है। जैसे कि मतलब लाइट की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती थी कि मतलब लाइट आ रही है नहीं आ रही है।
खत्ता सरपंच जयपाल था हमारे गांव में 2004 में। तो उस टाइम पे खत्ता जैसे नगर निगम वाले पूछते हैं कि भाई कहीं भी सरपंच से कोई जगह ले ले, तो हमारे सरपंच ने जगह गांव से बगैर पूछे, गांव की कोई सहमति नहीं थी।
जी गवर्नमेंट ने तो खूब जोर लगा लिए, कोई सुनता ही नहीं है। कई बार धरना भी दे लिया। अभी एक बार रैली हुई, दुर्शन साहब आए हो सोने, लेकिन वो भी डिप्टी सीएम बन गो, आज तक उसने भी ना कोई बात उठाई खत्ता के बारे में। जो आता वोट मांगना आता है, बताओ कहीं भी किसी के आते हो तो मच्छर डटन दे न रोटी न खाई जा मक्खिन के मारे। पानी अब बोर को पानी नहीं पी रहे, फिल्टर को पी रहे मोल लिया लिया के, क्या फायदा, पानी खराब होगा, पियो ही नहीं जाता, बदबू आती है।
अब ये बोरिंग है, इस बोरिंग का हम पानी भरते हैं, पानी भर लो ड्राम में भर के 2-2.5 घंटे बाद जब उसमें मड़ाई आ जाती है। पानी साफ है तो सब कुछ साफ है, पानी साफ नहीं है तो कुछ भी साफ नहीं है।
बारिश के टाइम में रोड के साथ ही रेत आते हैं, कहाँ का रेत आ रहे, क्या खाली कर रहे, प्लांट से बाहर खाली कर रहे।
It was not that they have
यहाँ किसी तरह की चार दीवारी भी नहीं बनाई गई है। अगर आप सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की गाइडलाइंस को देखेंगे, उसमें कहा गया है कि चार दीवारी से 200 से 500 मीटर तक कोई निर्माण नहीं हो सकता।
has to be no development zone.
कहीं भी गिर जाते हैं, रोड पर रिता जाते हैं, भैंस गाय मुंह मारती है, खाती है तो मर जाती है। लाख लाख रुपए की भैंस आ रही है जी, गाय आ रही है 50-50 हजार की।
और वे वहाँ से खा के आ रही है, उसका दूध काटेंगे हम, आगे सप्लाई करेंगे तो सप्लाई में भी दूध जाएगा हमारा। अगले में भी देखेंगे कहाँ से आ रहा है दूध।
पर हमारा गाँव पूरा परेशान है, ये कह रहा हाथ जोड़ के जी ये खत्ता हट जाना चाहिए। हमारे तो बिल्कुल नजीक है, हमारे तो जैसे घर तक निकलेंगे बदबू गट मुँह में आएगी।
हम ये CMR जाते हैं, विंडो खोल के थोड़ी निकलते हैं यहाँ से, काफिले के साथ जाते हैं, सिर्फ शीशे बंद होते हैं। अब बीमारी ऐसी चल रही है, बुखार चल रहे है, काफ़ी लोग पड़े बुखार बीमारी में, सबसे ज़्यादा कैंसर में बहुत लोग मर चुके हैं। बीमारी ये नहीं है बंधवाड़ी गाँव में, मांगर गांव भी है, बालेवास, डेरा फतेहपुर, ये 5-7 गांव लगते हैं। बीमार सब में चल रही है बीमारी।
Landfill आसपास के गांवों में कुछ लोगों के लिए रोजगार का स्रोत बन गया है, इसलिए बावजूद इसके कि लोगों को Landfill का खामियाजा भुगतना पड़ता है, कई लोग इसके खिलाफ सीधे बोलने से हिचकिचाते हैं।
इतनी सारी प्रॉब्लम होने के बावजूद लोग बात करने से क्यों झिझकते हैं?
ये तो आपस में कम्युनिटी का वो है कि एक दूसरे के प्रति द्वेष की भावना बनती है।
यानी आज एक बात बताओ, हमारा गांव कोई नगर निगम में आने लायक नहीं है, कोई बिजनेस है हमारे गांव में? कुछ नहीं है, नहीं कोई किरायादारी है, नहीं कुछ है, कुछ भी नहीं है हमारे गांव में। ये देख लो, अपने ढोर डंगर बांध रखे हैं, इन्हें तो गुजारा करो। अब आ गए ये नगर निगम में गाँव आ गया, लाइट का खर्चा बढ़ गया। कल को ये नगर निगम पानी देगा, घर घर में पानी पहुंचाएगा, तो उस टाइम पे भी ये मीटर लगा देंगे, पानी का भी खर्चा बढ़ेगा। बंदा कर रहा है 10,000 की ड्यूटी, 10,000 की ड्यूटी में क्या अपने बच्चे ने लिखाएगा, पढ़ाएगा, बिजली का बिल भरेगा, पानी का बिल देगा, क्या करेगा उसको?
तो ये जो आप कह रहे हो इसके आधार पे तो फिर मजबूरी में जो गाड़ी चला रहे हैं वहाँ तो ठीक ही है।
हाँ जी, और क्या करेंगे, बच्चे तो पालने, अब ढोर डंगर में तो गुजारा नहीं होता, ठीक है। उसमें ये दिक्कत होती है कि भाई तेरा तो महीना का पेमेंट आ रही है, तो ये गांव तो मर रहा है, उस चीज़ को नहीं सोच रहे।
आखिरकार ज़्यादातर पर्यावरण की समस्या एक आर्थिक समस्या भी होती है और इस बात को हमें स्पष्ट तौर पर समझना होगा। इस Landfill के दो पहलू हैं। पहला, वे लोग जिन्हें इससे फ़ायदा हो रहा है रोजगार और ठेके के तौर पर, और दूसरा पहलू वे लोग हैं जिन्हें आर्थिक लाभ तो नहीं मिल रहा बल्कि उल्टा इसका नुकसान हो रहा है। पहली तरह के लोग भी इसका खामियाजा भुगत रहे हैं, लेकिन उन्हें इसके बदले कुछ लाभ भी मिल रहा है।
In most polluted site.
ये गांव Delhi की बाउंड्री के पास है। आसपास जो लिविंग जो सिस्टम है वो बहुत स्टैंडर्ड क्लास में पहुंच गए हैं, तो लोगों की जो ज़रूरतें हैं वो ऑटोमेटिक बढ़ गई हैं।
लेकिन कूड़े से तो 4, 5, 6 साल की ज़िंदगी हो जाती है।
तो 50 साल के बारे में सोचता कौन है? सरकार 5 साल के लिए है, प्लान जो है 10 साल के लिए है, तो लोगों से आप कैसे उम्मीद कर सकते हो कि ये 50 साल के लिए सोचेंगे, 100 साल के लिए सोचेंगे? उनको तो आज जो अपॉर्चुनिटी दिख रही है उसमें वो अपना सॉल्यूशन ढूंढ रहे।
One important aspect which
एक महत्वपूर्ण पहलू जिस पर लोग बात नहीं कर रहे हैं वह है इससे प्रभावित लोगों को इसका आर्थिक विकल्प देना, क्योंकि उनका मूल रोजगार ख़त्म हो गया है तो उन्होंने Landfill के आसपास ही अपना रोजगार खोज लिया है। अब हम कह रहे हैं कि इसे बंद करना होगा क्योंकि पर्यावरण और स्वास्थ्य पर इसका बुरा असर हो रहा है।
ये बंधवाड़ी के समस्या को गांव तक सीमित रखना सही है?
नहीं, सीधी सी बात है, हवा और पानी जो है ना वो सबका साझा है, चाहे कोई शहर वाला है या गांव वाला है।
communities after communities are rejecting landfill sites.
एक के बाद एक लोग Landfill साइट्स को नकार रहे हैं। उदाहरण के लिए Delhi हरियाणा में कचरा फेंकने के लिए लंबे समय से ज़मीन तलाश रही है, कोई उन्हें एक इंच ज़मीन देने को तैयार नहीं। इस सवाल का कोई आसान जवाब नहीं है, इसलिए लोग कचरे को अपनी नज़रों से दूर फेंकना चाहते हैं क्योंकि फिर उन्हें अपने कचरे को भूलने में सहूलियत होगी। इस समस्या का समाधान यही है कि कचरा हमारे सामने रहे, इसके अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है।
बंधवारी में एक ऊर्जा संयंत्र भी मौजूद है, जहां कचरे को निपटाने की योजना है, पर इसे पूरी तरह से लागू नहीं किया गया है। इस बीच कचरे का पहाड़ ऊंचा ही होता जा रहा है। इस कड़ी का अगला वीडियो समस्या से निपटने के लिए चल रहे समाधानों पर केंद्रित है। यह समाधान है कचरे को ऊर्जा में बदलने की योजना और कचरे का रोजाना वर्गीकरण या waste सेग्रीगेशन।